आईयूसीडी विषयक वीडियो एनिमेशन। अगले कुछ क्षणों में हम इंट्रा यूटराइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस यानी आईयूसीडी के बारे में चर्चा करेंगे। आईयूसीडी एक प्लास्टिक का छोटा सा उपकरण है, जिसे प्रशिक्षित सेवा प्रदाता द्वारा सही तरीके से गर्भाशय के भीतर लगाया जाए तो गर्भाधान को रोकने में लंबे समय तक मदद मिलती है। हमारे देश में दो प्रकार की आईयूसीडी उपयोग में लाई जाती है। कॉपर आईयूसीडी 380 ए, यह अंग्रेजी अक्षर टी आकार की होती है। यह लंबे समय से सरकारी अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों पर निशुल्क उपलब्ध है। यह लगाने के 10 वर्षों तक प्रभावशाली होती है। कॉपर आईयूसीडी 375 यह अंग्रेजी अक्षर उल्टे यू आकार की होती है। यह भी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों एवं सरकारी अस्पतालों में निशुल्क मिलती है। यह पाँच साल तक प्रभावी होती है। दोनों ही प्रकार की आईयूसीडी को महिला अपनी इच्छा अनुसार कभी भी प्रशिक्षित सेवा प्रदाता द्वारा लगवा या निकलवा सकती है। आईयूसीडी लगाने से पहले क्लाइंट की काउंसलिंग, सहमति और भौतिक सुविधाओं का होना अति आवश्यक है। उचित भौतिक सुविधाएँ, एक स्वच्छ कमरा जहाँ गोपनीय वातावरण हो तथा उस कमरे में मेज को धो सकते हों, पक्का फर्श हो, प्रकाश का प्रबंध हो, हाथ धोने के लिए पानी, साबुन, साबुनदानी हो, स्वच्छ शौचालय हो, उपकरणों की व्यवस्था। Cheatle forceps, vaginal speculum, Sims अगर कोई सहायता करने वाला हो, कस्कोस स्पेकुलम अगर कोई सहायता करने वाला न हो, sponge holding forceps, vulsellum, anterior vaginal wall retractor, uterine sound जिस पर माप के लिए निशान बने हों, लंबा sharp curved scissors, straight artery forceps, cotton, antiseptic द्रव सहित नया क्लोरीन द्रव प्लास्टिक टब में, अन्य ऑटोक्लेव या बॉयलर, गर्भावस्था जाँच kit, IUCD follow up card, IUCD register.
टॉर्च आईयूसीडी लगाने की विधि। सर्वप्रथम परामर्श एवं सहमति सुनिश्चित करें। मेडिकल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को सुनिश्चित करें। निर्देश दें कि महिला पेशाब करने के बाद अपने बाह्य प्रजनन अंगों को साफ करके आएं, तब तक स्वास्थ्य सेवा प्रदाता अपने हाथ साबुन से सही तरीके से धो लें। महिला को मेज पर पैर मोड़कर सीधा लेटने के लिए कहें। महिला से बात करते रहें और चर्चा करें कि थोड़ा सा दर्द हो सकता है। स्टरलाइज्ड या एचएलडी दस्ताने दोनों हाथों में पहनें और सुनिश्चित करें कि उपकरण स्टरलाइज्ड या एचएलडी हों और ज़्यादा देर तक खुले न हों। महिला को खिसक कर मेज के किनारे पर आने के लिए कहें। बाह्य जननांगों का अवलोकन करें। एक हाथ से पीवी करें और दूसरे हाथ से यह सुनिश्चित करें कि पेल्विक एरिया में दबाने से कोई दर्द तो नहीं हो रहा है। साथ ही साथ सर्विक्स को हिलाने से महिला साइड में कोई दर्द तो महसूस नहीं कर रही है। यह पता करें कि क्या यूट्रस का झुकाव एंटीवर्टेड यानी सामने की ओर झुका हुआ, रेट्रोवर्टेड यानी पीछे की ओर झुका हुआ है। अब स्पेकुलम लगाएँ और कॉटन में एंटीसेप्टिक द्रव द्वारा सर्विक्स एवं वेजाइनल वॉल को साफ़ करें। साफ़ करते हुए इसे बाहर लाकर वेस्ट बिन में डाल दें। धीरे धीरे वॉलसेलम द्वारा सर्विक्स के एंटीरियर लिप को पकड़ें। वॉलसेलम को लगाते समय महिला को खांसने के लिए कहें तथा वॉलसेलम को दांत के पहले स्तर में सेट करें। इससे ज़्यादा सेट करने पर दर्द हो सकता है। वॉलसेलम को थोड़ा सा बाहर खींचते हुए यूट्राइन साउंड को एंटीवर्टेड या रेट्रोवर्टेड स्थिति के आधार पर अंदर डालें जब तक कोई रुकावट न मिले। यह सुनिश्चित करें कि यूट्राइन साउंड का टिप वेजाइनल वॉल या किसी औज़ार से स्पर्श तो नहीं कर रहा है। यूट्राइन साउंड को बाहर लाएँ और उसमें गीलापन देखकर यूट्रस की लंबाई की माप निर्धारित करें। कॉपर आईयूसीडी 380 ए को बिना छुए, यानी नो टच टेक्निक से लगाने की प्रक्रिया।
आईयूसीडी पैकेट को अच्छी तरह से जाँच कर लें कि वह पैकेट खुला या फटा तो नहीं है। उस पैकेट पर स्टराइल लिखा है कि नहीं देखें। साथ साथ आईयूसीडी के अंतिम उपयोग की तिथि को भी देखें। आईयूसीडी के पैकेट को किनारे से हाथ में लेकर एक तिहाई हिस्से तक खोलें। हाथ में रखते हुए प्लंजर रॉड को ट्यूब के अंदर डालें, जो आईयूसीडी के वर्टिकल अंतिम छोर तक पहुँच जाए। अब आईयूसीडी को पैकेट सहित मेज पर रखें। आईयूसीडी को पैकेट के अंदर रखे कागज़ के मेजरमेंट स्ट्रिप और इंसर्टर रॉड सहित थोड़ा खींचें तथा इंसर्टर रॉड को पकड़ते हुए मेजरमेंट स्ट्रिप को वापस ऊपर खिसकाएँ। अब एक हाथ के अंगूठे और उसी हाथ की प्रथम उंगली को आईयूसीडी के हॉरिजॉन्टल आर्म्स के दोनों सिरों पर रखें और इंसर्टर ट्यूब को नीचे से धकेलें। इससे आईयूसीडी के दोनों हॉरिजॉन्टल आर्म्स मुड़ते हुए वर्टिकल स्टेम के पास आ जाएँगे। अब इंसर्टर ट्यूब को थोड़ा नीचे खींचते हुए हॉरिजॉन्टल आर्म्स को दबाकर उसके टिप को इंसर्टर ट्यूब के अंदर डाल दें। फोल्डेड आर्म्स के सिर्फ़ टिप ही इंसर्टर ट्यूब के अंदर जाएँगे, कॉपर बैंड्स नहीं। ध्यान रखें कि नीले रंग का गार्ड एवं हॉरिजॉन्टल आर्म्स दोनों समानांतर स्थिति में रहें। पूर्व में यूट्राइन साउंड से प्राप्त यूट्रस की लंबाई के बराबर गार्ड को निर्धारित करने के लिए एक हाथ से गार्ड को पकड़ें और दूसरे हाथ से इंसर्टर ट्यूब को ऊपर या नीचे खिसकाकर पैकेट के अंदर दिए हुए मेजरमेंट स्केल की सहायता से गार्ड की स्थिति निर्धारित करें। आईयूसीडी के ऊपर लगी पारदर्शी पन्नी को अब पूरा हटा दें तथा इंसर्टर रॉड को इस तरह पकड़ें कि प्लंजर रॉड नीचे न गिर सके। अब आईयूसीडी लगाने हेतु तैयार स्थिति में है। ध्यान रखें, आईयूसीडी लोड करने के पश्चात इंसर्शन पाँच मिनट के अंदर हो जानी चाहिए। आईयूसीडी सहित इंसर्टर रॉड को वेजाइनल वॉल व इंस्ट्रूमेंट्स को बिना छूते हुए वॉलसेलम थोड़ा खींचते हुए सर्विक्स के अंदर डालें। ध्यान रखें कि गार्ड को हॉरिजॉन्टल स्थिति में रखें एवं सर्विक्स तक पहुंचाएँ।
प्लंजर को एक हाथ से पकड़ते हुए इंसर्टर रॉड को अपनी तरफ थोड़ा खींचें ताकि आईयूसीडी के हॉरिजॉन्टल आर्म्स बाहर आ जाएं। अब प्लंजर रॉड को बाहर लाकर वेस्ट बिन में डाल दें। इंसर्टर रॉड को पुनः थोड़ा आगे लाएं ताकि आईयूसीडी फंडस में अपनी सही स्थिति में आ जाए। धीरे धीरे इंसर्टर रॉड को सर्विक्स के बाहर ले आएं और कर्व्ड सिजर से आईयूसीडी के धागे को सर्विक्स से तीन से चार सेंटीमीटर की दूरी पर काट दें। शेष बचे धागे को इंसर्टर रॉड सहित वेस्ट बिन में डालें। अब धीरे से वॉलसेलम को खोलकर बाहर निकालें और देखें कि सर्विक्स जहां यह लगा था वहां कोई ब्लीडिंग तो नहीं हो रही है। यदि है तो स्ट्रेट आर्टरी फोर्सेप्स की सहायता से कॉटन को एंटीसेप्टिक द्रव्य सहित कुछ देर तक दबाएं। इससे ब्लीडिंग बंद हो जानी चाहिए। स्ट्रेट आर्टरी फोर्सेप्स को क्लोरीन सॉल्यूशन में डालें। अब स्पेकुलम को बाहर लाएं और इसे क्लोरीन सॉल्यूशन में डालें। इसके साथ साथ सभी बचे हुए प्रयोग किए गए उपकरणों को क्लोरीन सॉल्यूशन में डालें। महिला को आईयूसीडी लग जाने की प्रक्रिया या समाप्त होने के बारे में संदेश दें एवं इंसर्शन पश्चात परामर्श सहित 10 मिनट आराम करने की सलाह दें। कॉपर आईयूसीडी 375 लगाने की विधि। इसे लोड करने की आवश्यकता नहीं होती तथा इसके साथ प्लंजर रॉड नहीं होती है। सिर्फ गार्ड को यूटरस की लंबाई के बराबर सेट करें। बाकी सारी प्रक्रिया आईयूसीडी 380 ए जैसी ही है। आईयूसीडी 375 को गार्ड के साथ हॉरिजॉन्टल स्थिति में रखने के लिए इंसर्टर ट्यूब से निकलते हुए धागे को मजबूती से पकड़ें और आईयूसीडी को सावधानीपूर्वक सर्विक्स में डालें जब तक रुकावट न महसूस हो। आईयूसीडी 375 को रिपोजिशनिंग की आवश्यकता नहीं होती। धीरे धीरे इंसर्टर रॉड को सर्विक्स के बाहर ले आएं और कर्व्ड सिजर से लगे धागे को तीन से चार सेंटीमीटर की दूरी पर काट दें। शेष बचे धागे को इंसर्टर रॉड सहित वेस्ट बिन में डालें।
आईयूसीडी रिमूवल महिला द्वारा पेशाब करने के बाद सीधे होकर पैर मोड़कर मेज पर लेटने को कहें। स्पेकुलम को लगाने के बाद सर्विक्स एवं वेजाइनल वॉल को एंटीसेप्टिक द्रव से साफ करें। सर्विक्स से निकला हुआ धागा अब दिखाई पड़ेगा, जिसे स्ट्रेट आर्टरी फोर्सेप्स की सहायता से सर्विक्स के पास पकड़ लें और धीरे धीरे आईयूसीडी को बाहर निकालें और सुनिश्चित करें कि महिला आईयूसीडी को देखें और इसे वेस्ट बिन में डाल दें। इसके बाद स्पेकुलम को भी निकालकर क्लोरीन सॉल्यूशन में डालें। आईयूसीडी 380A तथा आईयूसीडी 375 दोनों को निकालने का तरीका एक ही है। आईयूसीडी निकालने के बाद यदि महिला चाहे तो तुरंत नई आईयूसीडी भी लगवा सकती हैं अथवा वे अपनी इच्छा अनुसार परिवार नियोजन के किसी अन्य साधन का उपयोग कर सकती हैं।